अट्ठावन किलोमीटर प्रति लीटर का एवरेज देगी ये नई BS6 स्कूटर। जी हाँ, जापान की दो पहिया वाहन निर्माता कंपनी यामाहा ने भारत में अपनी लोकप्रिय स्कूटर Fascino 125 को नए BS6 इंजन के साथ लॉन्च कर दिया है। अट्ठावन किलोमीटर प्रति लीटर की एवरेज देने वाली इस स्कूटर की कीमत होंडा एक्टिवा BS6 से कम रखी गई है। और खास बात यह है कि इस स्कूटर के स्पेसिफिकेशन को जानने के बाद आप भी इसे खरीदने का मन जरूर बना लोगे। तो वीडियो को पूरा जरूर देखिए और ऐसे ही फायदेमंद वीडियो सबसे पहले देखने के लिए हमारे चैनल NJ Hindi को सब्सक्राइब करके बेल का आइकन जरूर प्रेस कर दीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। इंजन की बात की जाए तो नई Yamaha Fascino में पिछले बी एस फोर मॉडल से 30% ज़्यादा पॉवरफुल इंजन दिया गया है। जी हाँ, ये इंजन 8.2 पीएस की पावर और 9.7 न्यूटन मीटर का पीक टॉर्क जनरेट करता है। वहीं पिछला बी एस फोर इंजन वाला मॉडल 7 बी एच पी की पावर और 8.1 न्यूटन मीटर का पीक टॉर्क जनरेट करता था। यानी नई Yamaha Fascino को चलाने में आपको और भी ज्यादा मजा आने वाला है। एवरेज की बात करें तो पिछले मॉडल के मुकाबले पावर और टॉर्क के साथ एवरेज भी बढ़ेगा, ये तो आपने अंदाजा लगा ही लिया होगा। जी हाँ, आपने बिल्कुल सही अंदाजा लगाया है। पिछले मॉडल के मुकाबले नई Fascino 16% ज्यादा एवरेज देती है और कंपनी के मुताबिक नई Fascino 125 अट्ठावन किलोमीटर प्रति लीटर तक का एवरेज देती है। खास बात यह भी है कि इसमें स्मार्ट मोटर जनरेटर टेक्निक का भी फीचर दिया गया है, जो कि इंजन स्टार्ट एक्सपीरियंस को बेहतर बनाता है। अब लुक की बात की जाए तो इंजन के साथ कंपनी ने नई Fascino 125 के लुक में भी काफी चेंजेस किए हैं। इसमें यामाहा ने ब्लैक एस्थेटिक अपील्स को बेहतर बनाने के लिए व्हील्स, ग्रैब रेल्स और अन्य प्लास्टिक पैनल्स का इस्तेमाल किया है। वहीं इसको दो नए कलर्स ग्लॉस रेड और मेट ब्लू के साथ पेश किया गया है। आखिर में अब कीमत की बात की जाए तो सारे शानदार बदलावों के कारण Fascino 125 के नए BS6 मॉडल की कीमत पिछले बी एस फोर मॉडल से थोड़ी ज्यादा है। पिछले मॉडल की शुरुआती कीमत अट्ठावन हजार रुपए थी, लेकिन नए मॉडल की शुरुआती कीमत छियासठ हजार चार सौ तीस रुपए है, यानी कीमत में तकरीबन आठ हजार पांच सौ रुपए की बढ़ोतरी हुई है। Fascino 125 के नए BS6 मॉडल के entry level standard drum variant की कीमत छियासठ हजार चार सौ तीस रुपए, स्टैंडर्ड डिस्क ब्रेक वेरिएंट की कीमत अड़सठ हजार नौ सौ तीस रुपए, डिलक्स ड्रम ब्रेक वेरिएंट की कीमत सड़सठ हजार चार सौ तीस रुपए और डीलक्स डिस्क ब्रेक वेरिएंट की कीमत उनहत्तर हजार नौ सौ तीस रुपए रखी गई है। तो दोस्तों, नई Fascino 125 BS6 आपको कैसी लगी और आप अपने लिए कौन सा स्कूटर लेना पसंद करेंगे, हमें कमेंट में जरूर बताइए। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक और शेयर करके ऐसे ही और शानदार वीडियोस लेकर आने के लिए हमारा हौसला बढ़ाइए। Thank you very much.